मत्यप्रदेश पुलिस की चर्चा पुरे देश में हो रही है और हो भी क्यों ना पुलिस ने काम ही कुछ ऐसा किया है पुलिस ने पुरे फिल्मी अंदाज में एक लुटेरी दुलहन और उसके गेंग को धर दबोचा है इसे पकरने के लिए पुलिस ने गजब का ड्रामा र सब कुछ असली लगे इसलिए थाना प्रवारी दुलहे के फूफा बने जबकि एसाई को दुलहे का फिता बनाया गया शादी आसानी से हो सके इसलिए थाना प्रवारी ने एक लाख रुपे में सौधा भी हो गया इसके बाद पुलिस जाल बुनती गई और लुटेरी दु उसने पुलिस को बताया कि 15 फरवरी को उसकी शादी जोती नाम की लड़की से हुई थी यह शादी दलालों के जरिये हुई थी लेकिन वह लड़की शादी के तीसरे दिन ही 50,000 रुपे के साथ साथ जेवर लेकर गायब हो गई पुलिस ने उसकी शिकायत सुने के बाद धुकाधरी का केस दर्ज कर दिया उसके बाद जान शुरू कर दी जान चली रही थी कि एक हपते पहले पुलिस को पता चला की लुटेरी दुलहन भोपाल में है फिर क्या था पुलिस ने दलाल की भी तलाशी कर ली और उन्हें पक पुलिस ने उन्हें पकरने की पुरियोजना बनाई और तुरंत मुखवीर को बुलाया मुखवीर से कहा कि तुम दुलहा बनोगे मैं फूफा और एसाई रामलखन पायक को पिता बनाएंगे परिवार भरा पूरा दिखे इसलिए कॉंस्टेवल दुरुगेश सिलावट को दुलह का भाई और एसाई अभिशेक पटेल को ड्राइवर बनाया गया इसके बाद एसाई पायक ने दलाल से संपर किया और कहा कि बेटे की शादी करानी है दोनों ने इस शादी के लिए सौधा एक लाख रुपे में तै किया पुलिस ने लुटेरी दुलहन के साथियों क खाते में पांच हजार रुपे भी जमा करा दिये ताकि उन्हें किसी तरह का शक ना हो इसके बाद वरवदू पक्ष आपस में मिले और लड़की को पसंद कर लिया इस मुलाकात में तै हुआ कि शादी सागर के परेड मंदीर में होगी पुलिस पुलिस योजना के साथ ना भूल गया था इसके बाद फूफा को फौन किया गया और वे वर्माला लेकर मंदा पहुंचे इसके बाद पुलिस ने लुटेरी दुलहन और पुरी गैंग को पकड़ लिया दुलहन ने बता है कि उसका असली नाम रजनिया हिर्वार है वो रहली की रहने वाली है उसक झाल